बिग बॉस के घर में आखिरी दिन भी माहौल गर्मा गर्मी वाला ही बना हुआ है दोस्तों। आखिरी दिन भी लड़ाइयाँ हो रही हैं। चलिए बात करते हैं, स्वागत है आप सभी का bollywood spy में। मैं हूं Aditi शर्मा। तो दोस्तों, हम देख रहे हैं घर में शालीन और प्रियंका की लड़ाई हो गई है। बातों ही बातों में ये बहस काफी आगे निकल गई और यहाँ पे शालीन शिव और स्टैन के सामने ये कहते नजर आए कि प्रियंका में बहुत तगड़ा टैलेंट है, ये एक मिनट में पोर्ट्रे कर देती है और ऐसे ऐसे शब्द घसीट के लेकर आती है कि कोई सोच भी नहीं सकता। बीच में सुम्बुल को ले आई, न जाने किस किस को ले आई। जब प्रियंका ने कहा कि तुमने सब लड़कियों का घर में ऐसे ही बेवकूफ़ बना रखा था, तो यहाँ पर शालीन जो है वो हाथ जोड़ना शुरू हो गए दोस्तों, जैसा कि वो करते हैं। तो यहाँ पर प्रियंका ने कहा, मैं बुरी ही सही लेकिन तुम हो ना अच्छे आदमी। mc stan और shiv thakare चाहते थे कि ये लड़ाई थम जाए और यहाँ दोनों में से कोई एक तो चुप हो जाए, लेकिन आज शालीन भी ऐसा लग रहा है कि फुल ऑन मूड में थे, लेकिन बाद में देखा जाए तो शालीन को ही चुप होना पड़ा और उसके बाद ही ये बहस थमी है। और घर में हुई है रोहित शेट्टी की एंट्री। आप सभी को क्या है कहना, कमेंट्स में ज़रूर बताइए।